नमस्कार और हेल्थ 360 के बिल्कुल नए एपिसोड में आपका स्वागत है। इस सप्ताह हम नासा की अंतरिक्ष यात्री sunita williams के अंतरिक्ष में स्वास्थ्य के बारे में बात कर रहे हैं। साथ ही पुरुषों के स्वास्थ्य, पुरुषों की कम चर्चित समस्याओं के बारे में भी कई कहानियां हैं। हम आपको विश्व मधुमेह दिवस पर विस्तृत रिपोर्ट दे रहे हैं। इस सप्ताह की शुरुआत में इसे मनाया गया। शो में साड़ी और पेटीकोट कैंसर और वैरिकाज नसों से जुड़ी समस्याओं के बारे में भी बताया जाएगा। स्वास्थ्य, तंदुरुस्ती और फिटनेस की कई कहानियां शो में आगे की पंक्ति में। मैं Sneha Mordani हूं। यह हेल्थ 360 है। पुरुष बांझपन के बारे में बहुत कम बातचीत होती है। भारत में बांझपन के 40 से 50 परसेंट मामले पुरुषों के कारण होते हैं। असल में पुरुष अब बांझपन, शुक्राणुओं की संख्या में कमी और स्तंभन दोष की समस्या से जूझ रहे हैं, जिसके बारे में बहुत से लोग बात नहीं करना चाहते। हमने पुरुषों के स्वास्थ्य पर ध्यान केंद्रित करने का फैसला किया। नवंबर पुरुषों के स्वास्थ्य का महीना है और यही कारण है कि हम पुरुषों की इन कम चर्चित स्वास्थ्य समस्याओं के बारे में बात कर रहे हैं।
समस्याएं। जब हम बांझपन के बारे में सोचते हैं, ईमानदार रहें, आपके दिमाग में क्या आता है? एक महिला जो संभवतः एक कहेगी, बस चूक गई, उसने अपने प्रमुख के दौरान गर्भ धारण नहीं किया और अब बांझपन से जूझ रही है। एंडोमेट्रियोसिस जैसी बीमारियों से पीड़ित एक महिला जो बांझपन का नंबर एक कारण है। तथ्य यह है कि पुरुष बांझपन के आसपास बहुत कम बातचीत होती है।
मूल रूप से हमें अपनी आबादी के दिमाग में जो कुछ भी प्रतिबिंबित हुआ है उसे पूर्ववत करना होगा और एक बार जब हम इसे पूर्ववत कर देते हैं तो हम उन्हें इस बात से अवगत कराते हैं कि यह एक चिकित्सा समस्या है और इसे एक समस्या की तरह ही माना जाना चाहिए, न कि एक ऐसे मुद्दे की तरह जिसे कालीन के नीचे दबा दिया जाना चाहिए। वार्ता, सेमिनार, हर पोर्टल पर जहां कोई इस बारे में चर्चा कर सकता है, इस पर चर्चा की जानी चाहिए।
Indian Society of Assisted Reproduction के अनुसार भारत में लगभग 27.5 मिलियन बांझ व्यक्तियों की महत्वपूर्ण आबादी है, जिसमें पुरुष और महिलाएं दोनों शामिल हैं।
पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन की कमी या कामेच्छा की कमी या सेक्स ड्राइव की कमी मानसिक तनाव के कारण हो सकती है, जैसा कि मैंने पहले चर्चा की थी।
ऐसी स्थितियाँ हो सकती हैं जो कम टेस्टोस्टेरोन की ओर ले जा रही हैं और धूम्रपान जैसे पर्यावरणीय विषाक्त पदार्थों के संपर्क में आने के कारण शुक्राणुओं की संख्या फिर से कम हो सकती है। वे नियमित रूप से संभोग नहीं कर रहे हैं, यहाँ तक कि विवाहित जोड़े भी, क्योंकि पुरुष और महिला, पति और पत्नी दोनों ही काम कर रहे हैं। उन्हें अपने उपकरणों की बहुत अधिक लत है, इसलिए वे एक दूसरे के साथ पर्याप्त समय नहीं बिता रहे हैं। अंतरंगता के मुद्दे हैं। यह सब पुरुष बांझपन को बढ़ाने की ओर ले जा रहा है।
विशेषज्ञ शुक्राणुओं की संख्या में गिरावट के कई कारणों के बारे में बात करते हैं। ह्यूमन रिप्रोडक्शन अपडेट में प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में शुक्राणुओं की संख्या में बयालीस परसेंट की गिरावट देखी गई है।
हम नहीं जानते कि हमारे खाद्य आपूर्ति में कितने संरक्षक हैं, हमारे खाद्य आपूर्ति में कितने रसायन हैं, इसलिए दुनिया भर में शुक्राणुओं की संख्या कम हो रही है, बांझपन की दर बढ़ रही है। सिर्फ 50 साल पहले एक व्यक्ति में 60 से 70 मिलियन प्रति मिलीलीटर शुक्राणुओं की संख्या होती थी, जो अब 15 से 20 मिलियन हो गई है और हम गंभीर ओलिगोएस्टेनोस्पेमिया के बहुत से मामले देख रहे हैं, जिसका मूल रूप से मतलब है कि शुक्राणुओं की संख्या 10 मिलियन प्रति मिलीलीटर या 5 मिलियन प्रति मिलीलीटर से कम है।
शुक्राणुओं की संख्या न केवल पुरुष प्रजनन क्षमता का संकेतक है, बल्कि पुरुषों के स्वास्थ्य का भी संकेतक है। पुरुषों के शुक्राणुओं का स्वास्थ्य कई कारकों से प्रभावित होता है, इसलिए जीवनशैली कारकों जैसे धूम्रपान, शराब पीना, मोटापा, गतिहीन जीवन शैली, असामान्य कार्य पैटर्न, वायु प्रदूषण जैसे पर्यावरणीय कारक, कार्यस्थल में कीटनाशकों के संपर्क में आने जैसे पर्यावरणीय विषाक्त पदार्थ, गर्मी के अत्यधिक संपर्क और वैरिकाज़ सील, संक्रमण, किसी भी हार्मोनल असंतुलन जैसी स्वास्थ्य स्थितियां और अंत में कुछ दवाएं जैसे कैंसर कीमोथेरेपी दवाएं, कुछ एंटीहाइपरटेंसिव दवाएं या कुछ दवाएं जो त्वचा के लिए उपयोग की जाती हैं, ये सभी शुक्राणुओं के स्वास्थ्य को बाधित कर सकती हैं।
पुरुषों द्वारा सामना की जाने वाली सबसे आम यौन समस्याओं में से एक है संभोग के लिए पर्याप्त इरेक्शन प्राप्त करने या बनाए रखने में समस्या। इस समस्या को इरेक्टाइल डिस्फंक्शन या ईडी के रूप में जाना जाता है और विशेषज्ञों का सुझाव है कि भारत में लगभग 35% पुरुष 40 वर्ष की आयु से पहले यौन समस्याओं का सामना करते हैं। आम।
युवा पुरुषों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन का सबसे आम कारण मनोवैज्ञानिक कारण है, जिसमें उन्हें कुछ मानसिक तनाव होता है जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन की ओर ले जाता है। लेकिन वृद्ध पुरुषों में इसके कई और कारण हैं, जो पूरी तरह से एक अलग पहलू है, जो धमनी आपूर्ति या लंबे समय से चली आ रही मधुमेह हो सकती है। लेकिन युवा पुरुषों में यह मानसिक तनाव के कारण अधिक होता है, जो व्यक्ति में बहुत अधिक काम, व्यायाम की कमी और ऐसे कारकों के कारण होता है।
नवंबर पुरुषों के स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता लाता है। अक्सर ऐसा कुछ जिस पर बहुत कम ध्यान दिया जाता है, उनका यौन स्वास्थ्य और बांझपन की समस्या उनमें से एक है।
महिलाओं के स्वास्थ्य के बारे में बहुत सी बातें होती हैं, लेकिन पुरुषों को भी कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है जिनके बारे में अक्सर बात नहीं की जाती। इस बार हम ऐसे कई सवालों पर प्रकाश डाल रहे हैं जिनका जवाब पुरुष अपने स्वास्थ्य के बारे में जानना चाहते हैं, लेकिन शायद वे ऐसा करने में सहज न हों। हमने अपने विशेषज्ञों से अक्सर पूछे जाने वाले ये सवाल पूछे। तो हमने अपने डॉक्टरों से पूछा कि क्या पुरुषों को भी मूत्र मार्ग संक्रमण हो सकता है? सुनिए।
हाँ, पुरुषों को निश्चित रूप से मूत्र पथ संक्रमण हो सकता है। हालांकि महिलाओं की तुलना में पुरुषों में मूत्र पथ संक्रमण होने की दर काफ़ी कम है।
तो फिर यूटीआई के संकेत और लक्षण क्या हैं?
इसके लक्षणों में पेशाब में जलन, बार बार पेशाब आना, पेट के निचले हिस्से में दर्द, अंडकोश में दर्द या कभी कभी बुखार या पेशाब में खून आना शामिल है।
सेक्स के बाद आपको यूटीआई या मूत्रपथ संक्रमण क्यों होता है?
पुरुषों को संभोग के बाद यूटीआई नहीं होता है और पुरुषों को आमतौर पर यौन संचारित संक्रमण होता है जिसे यूटीआई समझ लिया जाता है।
क्या पुरुषों को महिलाओं से यूटीआई हो सकता है? ये वास्तव में अक्सर पूछा जाने वाला प्रश्न है।
ऐसा नहीं है कि अगर किसी महिला को नियमित रूप से यूटीआई होता है तो उसके साथी को भी यूटीआई हो जाएगा या इसके विपरीत। कुछ महिलाओं को विभिन्न कारकों की वजह से मूत्र पथ के संक्रमण की संभावना अधिक होती है। संभोग के बाद उनमें यूटीआई की दर बढ़ सकती है, जबकि पुरुषों में संभोग के बाद यूटीआई की दर में वृद्धि नहीं होती है।
हमारे विशेषज्ञ भी यह सवाल पूछ रहे हैं कि बांझपन प्रोस्टेट कैंसर का शुरुआती संकेत हो सकता है। इस बारे में चर्चा हो रही है, लेकिन सच क्या है?
बांझपन और प्रोस्टेट कैंसर के बीच संबंध वास्तव में काल्पनिक है। इस समय बांझ पुरुषों में प्रोस्टेट कैंसर विकसित होने की संभावना अभी भी संदिग्ध है। इस स्तर पर बहुत सारे शोध हो रहे हैं।
हम सभी जानते हैं कि भारत दुनिया की मधुमेह राजधानी बन गया है। हम सभी जानते हैं कि भारत में बच्चों में टाइप दो मधुमेह विकसित हो रहा है। हम जानते हैं कि इसका बहुत कुछ हमारे जीवन शैली और हमारे द्वारा खाए जाने वाले भोजन से जुड़ा है। पर्याप्त शोध है। वास्तव में नया शोध बच्चों को चीनी खिलाए जाने की दिशा की ओर इशारा करता है। उनके जीवन में बहुत कम उम्र में चीनी से परिचित कराया जा रहा है। यह शोध इस तथ्य के बारे में बात करता है कि गर्भधारण के क्षण से लेकर बच्चे के जीवन के पहले हजार दिन, जब बच्चा मां के गर्भ में होता है, बेहद महत्वपूर्ण होते हैं। और अगर बच्चे के जीवन के पहले हजार दिनों में चीनी नहीं दी जाती है तो वास्तव में जीवन के बाद के चरणों में मधुमेह को रोकने में बहुत मदद मिलेगी। इस विस्तृत रिपोर्ट पर एक नज़र डालें।
जब बच्चा पेट में होता है तब से लेकर जब तक वह बाहर आता है और खाने के लिए तैयार होता है, यह सारी प्रक्रिया होती है। शिशु का भोजन और एक बार जब बच्चा तैयार हो जाता है, अगर वह चीनी युक्त पेय पदार्थ खाता है, मुख्यतः जिसे आप दूध में मिलाते हैं, ये सभी चीनी से भरे फलों के रस, खाली चीनी, ये सभी कैंडीज, जब बच्चा इन खाद्य पदार्थों को खाने के लिए तैयार होता है और फिर हमें आश्चर्य होता है कि भारत दुनिया की मधुमेह राजधानी क्यों बन गया है। अच्छी बात यह है कि अब एक नए शोध से संकेत मिलता है कि आप अपने बच्चे के जीवन के अंतिम चरण में इन सबको नियंत्रित करके उसके जीवन से इन सबको हटाकर मधुमेह के खतरे को कम कर सकते हैं। मुख्यतः यह प्रक्रिया तब शुरू होती है जब बच्चा पहली बार मां के गर्भ में आता है, जिसका अर्थ है कि यहाँ गर्भवती महिला की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाती है। इन रूपों में प्रसंस्कृत चीनी का सेवन न करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। गर्भाधान के क्षण से बच्चे के जीवन के लिए हजार दिन महत्वपूर्ण होते शोध में यह बात सामने आई है। अध्ययन में पाया गया कि बचपन में चीनी का सेवन सीमित करने से टाइप टू डायबिटीज होने का जोखिम पैंतीस परसेंट और उच्च रक्तचाप का जोखिम बीस परसेंट कम हो जाता है।
माँ द्वारा चीनी का सेवन कम होता है और हम चीनी को प्रतिबंधित करते हैं, या यूँ कहें कि जीवन के दो साल तक कोई अतिरिक्त मुफ्त चीनी नहीं देते हैं। डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन के खतरे में ज़बरदस्त कमी आएगी। इसके अलावा उन्होंने यह भी पाया कि यहाँ तक कि उन लोगों में भी जो वास्तव में मधुमेह विकसित करते हैं, बीमारी की शुरुआत औसतन चार साल बाद होती है, जो गर्भावस्था के दौरान माँ में उच्च चीनी सेवन के संपर्क में थे।
सबसे बड़ा स्वास्थ्य सुधार तब देखा गया जब चीनी राशनिंग ने गर्भ में दोनों अवधि को कवर किया और जब बच्चे को ठोस खाद्य पदार्थों पर दूध पिलाया गया। लेकिन क्या यह इतना आसान है कि ready to eat processed baby food बाजार पर हावी है?
फॉर्मूले, खास तौर पर वे खाद्य पदार्थ जो हम बाजार से खरीदते हैं, अनाज, बच्चों के लिए भोजन, चाहे वे सूखे खाद्य पदार्थ हों, तैयार खाद्य पदार्थ हों, चाहे वे कुछ भी हों। इसलिए लगभग दो तीन साल पहले भारतीय बाजार में उपलब्ध 114 उत्पादों पर एक सर्वेक्षण किया गया था और उन्होंने पाया कि इनमें से केवल 30 परसेंट उत्पाद ही छोटे बच्चों में चीनी के लिए अनुशंसित मात्रा को पूरा करते हैं। उनमें से लगभग 50 पर वास्तव में लेबल नहीं थे, जो सही नहीं है। उन्होंने इन फॉर्मूले में अतिरिक्त चीनी के बारे में बात नहीं की। माता पिता को मेरी सलाह, जैसा कि मैंने उल्लेख किया है, लेबल को देखना होगा।
यहाँ तक कि जब वे बड़े हो जाते हैं तो आपको हमेशा अपने बच्चे को दिए जाने वाले भोजन पर लेबल पढ़ना चाहिए, क्योंकि मार्केटिंग की चालें, आप जानते हैं, माता पिता को बहुत बार गुमराह कर सकती हैं।
मुझे पता है कि बहुत से लोग इस बारे में बात करते हैं। यह कहना आसान है कि चीनी न दें, और यह सब तब जब आपके बच्चे के खाने में भी चीनी होती है। खैर, यहाँ विशेषज्ञ संयम की बात कह रहे हैं। इसलिए यदि आप बच्चे को ऐसा खाना देना चाहते हैं जो इस तरह से संसाधित हो, अगर यह एक मजबूरी है तो इसे दिन में तीन बार या चार बार देने के बजाय इसे दिन में एक बार या शायद दो दिन में एक बार दें, यह बहुत बढ़िया नहीं है। संयम हमेशा कुंजी है, जबकि चीनी को हर चीज से मना करना स्पष्ट रूप से संभव नहीं है, लेकिन मात्रा कम करना और संयम आपको उस लड़ाई को जीतने में मदद करने वाला है। यहाँ शो पर एक त्वरित विज्ञापन ब्रेक का समय है। दूसरी तरफ स्वास्थ्य और कल्याण के बारे में बहुत अधिक समाचार हैं। नासा ने अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स की तस्वीरें जारी की हैं, जिन्हें देखकर कई लोग यह सोच रहे हैं कि क्या वह ठीक हैं। ऐसा लग रहा था कि उनका वजन बहुत कम हो गया है। सुनीता विलियम्स ने अपने स्वास्थ्य के बारे में बात करते हुए उन आशंकाओं को दूर किया है और कहा है कि वह अच्छी सेहत और खुशमिजाज हैं। लेकिन हमने यह जांचने का फैसला किया है कि अंतरिक्ष यात्रियों के साथ वास्तव में क्या होता है, अंतरिक्ष में रहने के दौरान उनके स्वास्थ्य पर क्या असर होता है, उन्हें 4000 से ज्यादा कैलोरी वाले आहार की जरूरत क्यों होती है, उन्हें व्यायाम जारी रखने की जरूरत क्यों होती है, अंतरिक्ष में रहने के दौरान महिला अंतरिक्ष यात्रियों की मांसपेशियां कैसे कम हो जाती हैं। यह रिपोर्ट आपको और भी बहुत कुछ बताती है। नासा की अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स की यह तस्वीर, जिसमें वह दुबली पतली दिख रही है, इंटरनेट पर चर्चा का विषय बन गई है, जिससे उनके स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं बढ़ गई हैं, क्योंकि वह अंतरिक्ष में फंसी हुई हैं। हाल ही में जारी की गई तस्वीरों ने वैश्विक चिंताएं पैदा कर दी हैं, जिसमें उन्हें धंसे हुए गालों और दुबली पतली आकृति के साथ देखा जा सकता है, जिससे कई लोग यह सवाल पूछ रहे हैं कि क्या लंबे समय तक अंतरिक्ष यात्रा करने से उनके शरीर पर कोई असर पड़ा है। हालांकि सुनीता विलियम्स ने सभी आशंकाओं को दूर कर दिया है। तो फिर नासा द्वारा जारी की गई इन तस्वीरों में सुनीता विलियम्स इतनी पतली क्यों दिख रही हैं? नासा का कहना है कि अंतरिक्ष में अंतरिक्ष यात्रियों को हर दिन लगभग 3500 से 4000 कैलोरी का उपभोग करना चाहिए। शून्य गुरुत्वाकर्षण वातावरण में रहने के कैलोरी बर्निंग प्रभावों के कारण सिर्फ अपना वजन बनाए रखने के लिए कुछ ऐसा जो शायद विलियम्स करने में असमर्थ थे। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के दाईं ओर पूरा दाहिना हाथ, यह सुनिश्चित करने के लिए कि मांसपेशियों का नुकसान न हो, दो घंटे का कठोर वर्कआउट भी महत्वपूर्ण माना जाता है।
सूक्ष्म गुरुत्वाकर्षण में अस्थि घनत्व की हानि भी होती है। इससे अधिक कैलोरी की आवश्यकता बढ़ जाती है। अंतरिक्ष यात्री अपने अस्थि द्रव्यमान का एक से दो परसेंट खो देते हैं। इसका मतलब है कि वे एक वर्ष से भी कम समय में अपने अस्थि द्रव्यमान का 10 परसेंट खो देते हैं। अध्ययनों से संकेत मिलता है कि अंतरिक्ष मिशन के दौरान महिलाएँ पुरुषों की तुलना में अधिक तेजी से मांसपेशियाँ खोती हैं, आंशिक रूप से उनके बीच चयापचय अंतर के कारण। नासा का कहना है, नासा का यह भी कहना है कि शरीर में तरल पदार्थ की मात्रा में बदलाव होता है, जिससे खोजकर्ताओं की नाक बंद हो जाती है। इसलिए भोजन वास्तव में बहुत स्वादिष्ट नहीं होता। मोशन सिकनेस के कारण मतली और चक्कर आते हैं और यह स्पष्ट रूप से खोजकर्ताओं को अच्छा खाने से रोकता है। ब्रेड स्नैक्स, और यह अच्छी जगह है। यहीं आपको कैंडी के साथ साइड डिश और कुछ छोटे पावर बार मिलेंगे। असल में पोषण विशेषज्ञ अंतरिक्ष यात्रियों के साथ मिलकर उनके मेनू की योजना बनाते हैं। कुछ ऐसा ही सुनीता विलियम्स और एक सह अंतरिक्ष यात्री बैरी विल्मोर के साथ किया गया था। जैसे यहाँ पृथ्वी पर हम भोजन को दिलचस्प बनाने के लिए केचप और अन्य मसालों का उपयोग करते हैं। खोजकर्ताओं को भी ऐसा ही करना पड़ता है, क्योंकि खाना थोड़ा मुश्किल होता है। शोध के अनुसार अंतरिक्ष में रहना शरीर को उतना ही नुकसान पहुंचाता है जितना एक पैकेट सिगरेट पीने से होता है। यह मुश्किल है। पाँच प्रतिशत तक वजन कम होने की उम्मीद है, लेकिन इससे अधिक होना चिंताजनक है, ऐसा अंतरिक्ष पोषण विशेषज्ञों का कहना है। फिल्म ग्रेविटी और इंटरस्टेलर उन चुनौतियों को रेखांकित करती है जिनका सामना अंतरिक्ष यात्री करते हैं, जिन्हें हम जानते हैं कि वास्तविक जीवन में भी यही है, लेकिन वास्तविक जीवन भी इससे अलग नहीं है। हम आशा और प्रार्थना करते हैं कि सुनीता विलियम्स और बैरी विल्मोर जल्द से जल्द और सुरक्षित घर लौट। स्वास्थ्य से जुड़ी कई घटनाएँ हमें अक्सर चौंका देती हैं। अक्सर बहुत कम जानकारी होती है और अक्सर गलत जानकारी होती है। इसलिए स्वास्थ्य से जुड़े बड़े विषयों पर चर्चा करने के लिए हमने अपने विशेषज्ञों से बात करने का फैसला किया कि वे इंटरनेट पर हर किसी के द्वारा चर्चा किए जा रहे मुद्दों के बारे में क्या कहते हैं। यह हमारा क्या आप जानते हैं खंड है। आज हमारे क्या आप जानते हैं खंड में हम वैरिकोज वेंस के बारे में बात कर रहे हैं। अब क्या आप जानते हैं कि 25 परसेंट भारतीयों को वैरिकोज वेंस की समस्या है, लेकिन इसका प्रभावी ढंग से इलाज नहीं किया जाता है? तो वैरिकोज वेंस क्या हैं और मुझे कब मदद मिल सकती है?
वेरिकोज वेंस मूल रूप से नीली, रंगहीन, फैली हुई, टेढ़ी नसें होती हैं जो आमतौर पर निचले अंगों में देखी जाती हैं। वेरिकोज वेंस का निदान शिरापरक अल्ट्रासाउंड या डॉपलर नामक एक सरल परीक्षण द्वारा किया जा सकता है। वेरिकोज वेंस के लक्षण निचले अंग में दर्द और सुन्नता है।
आपको रात में बड़ी फैली हुई टेढ़ी नसें, ऐंठन और सुन्नता महसूस होगी। उन्नत शिरापरक अल्सर टखने या पैर में कहीं भी बड़े गैर ठीक घावों के रूप में मौजूद हो सकता है।
वैरिकोज वेंस के कारण अन्य कौन सी समस्याएं हो सकती हैं?
वेरिकोज वेंस की शुरुआती अवस्था में पैर में सूजन और सूजन महसूस होती है। दूसरा दर्द होता है। तीसरा, हम बड़ी फैली हुई टेढ़ी मेढ़ी नसें देखते हैं। टेढ़ी मेढ़ी नसों का मतलब है आपके पैर में बड़ी बड़ी टेढ़ी मेढ़ी नसें। वे फट सकती हैं और उनमें से खून बह सकता है। उन्नत वेरिकोज वेंस से ठीक न होने वाले अल्सर हो सकते हैं, जिससे कभी कभी अंगों का विच्छेदन भी हो सकता है।
सॉरी, कैंसर या पेटीकोट कैंसर? खैर, यह एक चीज है। क्या आप जानते हैं कि कमर के चारों ओर कुछ भी ऐसा पहनना जो बहुत टाइट हो, कैंसर का कारण बन सकता है? बीएमजे केस रिपोर्ट्स में प्रकाशित एक हालिया रिपोर्ट में इस तरह के कैंसर के बारे में बताया गया है। वैसे यह दुर्लभ है, लेकिन फिर भी यह एक चिंता का विषय है। आपकी कमर के चारों ओर टाइट लाइनिंग के कारण कैंसर कैसे हो सकता है?
यदि आप साड़ी को किसी विशेष स्थान पर पहनती हैं और पेटीकोट को किसी विशेष स्थान पर पहनती हैं तो इसके आसपास की त्वचा में सूजन हो जाती है और यदि आप उसी स्थान पर पेटीकोट को बार बार पहनती रहती हैं तो इससे आगे चलकर दीर्घकालिक सूजन हो सकती है।
और सारी कैंसर के लक्षण क्या हैं?
नब्बे परसेंट मामलों में यह सिर्फ उस खास जगह तक ही सीमित रहेगा। आपकी त्वचा सख्त हो सकती है, आपको मवाद निकल सकता है और फिर जाहिर तौर पर गंभीर स्राव भी हो सकता है। आपको उस जगह के आसपास कुछ कालापन भी दिखाई दे सकता है। त्वचा मोटी हो सकती है या उसमें संतरे के छिलके जैसी त्वचा हो सकती है। अगर आपको ये सभी तरह के लक्षण दिखाई देते हैं तो निश्चित रूप से आप परेशानी में हैं। आपको अपने नज़दीकी डॉक्टर से बात करने की ज़रूरत है।
डॉक्टर आपको बताते हैं कि क्या सावधानियां बरतनी चाहिए।
आपको किसी भी ऐसे क्षेत्र पर कोई दबाव नहीं डालना चाहिए जहां पर पुरानी सूजन हो या अल्सर हो। अगर आपके शरीर के किसी भी बिंदु पर आपको लगता है कि आपके मोजे या आपके कपड़े दबाव पैदा कर रहे हैं तो बस मोजे या कपड़ों की अपनी स्थिति बदलें। आप पुरानी सूजन को रोकेंगे और निश्चित रूप से आप मार्जोलिन के अल्सर को रोकेंगे और निश्चित रूप से आप स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा को रोकेंगे।
खैर, अब हम हेल्थ 360 के इस संस्करण के अंत में पहुंच गए हैं। हमें उम्मीद है कि आपको यह शो देखने में उतना ही मजा आया होगा जितना हमें इसे आपके लिए तैयार करने में आया। आप ये रिपोर्ट और बहुत कुछ हमारी वेबसाइट indiatoday.in पर पा सकते हैं। साथ ही हेल्थ 360 और सभी विस्तृत रिपोर्ट हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी मिल सकती हैं, जो ट्विटर, यूट्यूब, इंस्टाग्राम और निश्चित रूप से फेसबुक हैं। हेल्थ 360 की पूरी टीम की ओर से अभी के लिए अलविदा। अपना बहुत ख्याल रखें।